Hello Everyone, मैं हूं रूपाली और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Roopali's Kitchen में। दोस्तों, आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूं गर्मा गर्म खस्ता मटर की कचौड़ियाँ। अभी मटर का सीज़न है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हमने लिया है एक कप मटर। इस मटर को अब मैं एक मिक्सर जार में डाल दूँगी और इसको हमें पीसना है, पर मोटा बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, हमें थोड़ा दरदरा पीसना है। यहाँ मैंने लिए दो मिर्ची और लहसुन और एक अदरक का पीस और थोड़ा सा धनिया लिया है मैंने। इन सभी को हम मटर के साथ में पीस लेंगे। याद रहे हमें बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाना है इसका, हमें थोड़ी मोटी ही मटर पीसनी है, ये मिक्सचर को पीसना है ताकि थोड़ी सी मटर भी दिखे कचौड़ियों में। तो यहाँ पे मैंने इसको थोड़ा ग्राइंड कर लिया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल मोटा दरदरा पीसा है मैंने इसे। तो यहाँ पे अब मैं एक कढ़ाई में ले रही हूँ दो चम्मच के करीब ऑयल। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा, इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे। इन सभी को मैं, ये आँच जो है मैंने कम रखी है, थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटी कटोरी या लगभग पाँच चम्मच के करीब बेसन। इस बेसन को हम इसमें भून लेंगे जब तक इसमें बेसन का कलर चेंज नहीं हो जाता और इसमें थोड़ा सा अरोमा, जैसे बेसन के लड्डू बनाते टाइम बेसन में जो अरोमा आता है वैसा अरोमा आ जाना चाहिए। जब तक हमारा बेसन जो है भूंज रहा है और ये, तब तक हम इसके मसाले ले लेते हैं। यहाँ पे मसाले में मैंने लिया है जीरा, सौंफ, लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर, चाट मसाला, गरम मसाला, काला नमक और थोड़ा सा नमक। इन सभी को मैंने एक एक चम्मच के करीब लिया है। नमक स्वाद अनुसार लेंगे। तो इन सब मसालों को हम आपस में मिक्स कर लेंगे। तो अब यहाँ पे हमारा बेसन जो भून चुका था, अब इसमें हमने डाली जो दाल का और धनिया और ये सब का जो हमने मिक्सचर बनाया था, उस मिक्सचर को हम इसमें डाल लेंगे और इसको भी हम बेसन के साथ में मिक्स करके अच्छे से भून लेंगे। ये जो मटर है अभी ये कच्ची है, इसके साथ में हम भून लेंगे तो मटर भी हमारी पक जाएँगी। बाकी तो हम कचौरियाँ जब तलेंगे तब हमारी मटर उसमें पक ही जाएँगी, पर थोड़ा सा उसका कच्चापन खत्म हो जाए इसलिए हम इसे भून रहे हैं। अब यहाँ पे मैंने जो हमने मसाले तैयार किए थे वो मसालों को हम इनमें ऐड कर लेंगे और इनको भी मटर के साथ में, इस मिक्सचर के साथ में हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन जो है ये हमारे मिक्सचर को बाइंडिंग देगा। ठीक है, यहाँ पे हमारा जो मसाला है वो तैयार हो चुका है। देखिए बहुत अच्छे से मसाला हमारा तैयार होगा। इस वक्त किचन में बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब इस मसाले को मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसको हम फैला के थोड़ा ठंडा कर लेंगे क्योंकि अभी हमें इसकी वॉल्स बनानी है। तो यहाँ पे मैंने लिया है, अब इसका आटा लगाएंगे और मैंने दो कट दो कप के करीब इसमें मैदा लिया है। इसमें हमने अजवाइन डाली है और अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ, सॉरी मैंने घी लिया है, आप चाहें तो इसमें ऑयल ले सकते हैं। अब इस तरीके से हमें मोइन जो डालना है तो मुट्ठी बननी चाहिए जब हम मिक्स करें तब, है ना। तो ये बन चुका है। अब हम इसका एक सॉफ्ट सा डो लगाएंगे। कचौड़ी के लिए हमें टाइट आटा नहीं लगता, बिल्कुल सॉफ्ट आटा लगता है। तो हम इसका एक सॉफ्ट सा आटा लगा लेंगे।
आप घी की जगह ऑयल भी ले सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए हमारा जो है डो तैयार हो चुका है, काफ़ी सॉफ्ट। अब मैं इसे ढक के कम से कम 15-20 मिनट के लिए रख दूँगी। तब तक हम अपने मिक्सचर की जो है वो बॉल्स बना लेंगे। आपको जिस साइज़ की भी कचौड़ियाँ बनानी है आप उस साइज़ की बॉल बने तो छोटे साइज़ की ही बॉल बनाई थी क्योंकि मुझे ज़्यादा बड़ी कचौड़ियाँ नहीं बननी थी। और हमारे यहाँ पे सारी बॉल्स बन के तैयार हो गई हैं। अब जो हमारा आटा है वो भी रेस्ट कर चुका है, इसे मैं अच्छे से मसल लेंगे और इसकी भी लोइयाँ तैयार कर लेंगे। जितना बड़ा हमारा मटर का बॉल है उतनी ही बड़ी लगभग मैंने ये बॉल्स ली हैं, आटे की बॉल्स बना ली हैं। तो अब हम इनको फैला लेंगे, हाथों से फैला लीजिए या आप बेल भी सकते हैं। और इसके बीच में हम अपनी एक बॉल रख देंगे और इसको चारों तरफ से इस तरीके से कवर करके बॉल को इसके अंदर दबा देंगे, है ना। तो चारों तरफ से अच्छे से लपेट दीजिएगा और जो एक्स्ट्रा होगा वो आप चाहो तो निकाल सकते हैं या फिर उसमें भी दबा सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने निकाल दिया था एक्स्ट्रा। तो वो अब हम कचौड़ियों को जो है वो हाथों से दबा दबा के बना रहे हैं, इनको बेलने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप हाथों से दबा दबा के हथेली के थोड़ा सा प्रेशर दे दे के इसको आपको चौड़ा कर लेना है और बेलना नहीं है। मैंने एक दो बेली थी क्योंकि मुझे जल्दी थी और मैंने फटाफट से बेल लिया और उनका हाल मैं आपको बाद में बताऊंगी कि क्या हुआ। तो जो भी कचौड़ी मैंने हाथ से दबा दबा के बनाई थी वो बिल्कुल परफेक्ट बनी है। अब हमने यहाँ पे इनको फ्राइंग के लिए ऑयल लिया है और ऑयल का जो टेम्परेचर वो बिल्कुल लो है, बिल्कुल कम टेम्परेचर पे हमें इन्हें धीरे-धीरे सेकना है, तभी हमारी कचौड़ियाँ बिल्कुल क्रिस्पी बनेंगी। याद रखिए तेज़ आंच पे अगर आपने डाला तो आपकी कचौड़ियाँ बिल्कुल भी क्रिस्पी नहीं बनेंगी और उनके ऊपर एक जो एयर बबल्स आते हैं ना वो भी आ जाएंगे। तो मैंने बिल्कुल कम आंच पे अपनी कचौड़ी को तला है। जब धीरे-धीरे हो गया तेल गरम तो हम ऊपर से भी डाल देंगे, जिससे हम इसकी ऊपर से भी ये पकना चालू हो जाए, ऊपर से भी इसकी स्किन क्रिस्पी हो जाए। जब हम पलटेंगे तो ये नीचे से भी क्रिस्पी हो जाएंगी। तो बिल्कुल धीरे-धीरे कम आंच पे मैंने इसको तला है। धीरे-धीरे थोड़ा टाइम लगता है इसको बनने में, सेकने में इनको ज़्यादा टाइम लग जाता है। कम से कम बहुत टाइम, कम से कम 10 से 20 मिनट तो लग ही जाते हैं इनको सेकने में। लेकिन गारंटी है इस तरीके से आप तलेंगे तो आपकी कचौड़ियाँ बिल्कुल क्रिस्पी बनेगी। ये देखिए हमारे यहाँ पे हमारी कचौड़ियाँ बिल्कुल बनके तैयार हैं। ये बिल्कुल बहुत प्यारा कलर आया है इनके ऊपर, बिल्कुल बाजार जैसी बन लग रही हैं ये इस वक्त, है ना। फूल भी काफ़ी गई हैं। अगर कम आंच पे सेकेंगे तो आपकी कचौड़ियाँ फूलेंगी भी बहुत अच्छी। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। तो अब मैं इनको प्लेट में सजा के बता रही हूँ। आप देख सकते हैं कितनी बेहतरीन बिल्कुल बाज़ार जैसी कचौड़ियाँ बनी हैं, जैसे जो शॉप्स पे मिलती हैं। बिल्कुल अंदर से भरन भी देखिए इसका कितना अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे हमारी गर्मा-गर्म खस्ता कचौड़ियाँ बिल्कुल बनके तैयार हैं। इसको चटनी के साथ में सर्व कीजिए, मीठी और हरी वाली चटनी मैंने यहाँ पे बनाई थी, इसके साथ में मैं सर्व कर रही हूँ। बहुत डिलीशियस है। आई होप आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आएगी। क्रिस्पी कचौड़ियाँ बहुत ज़रूर बनाइएगा आप इस रेसिपी को फॉलो करके। ये वो कचौड़ियाँ हैं जो मैंने बेल के बनाई थी और ये फट चुकी हैं, आप देख सकते हैं। तो अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।